दुरुके तीतुडी में स्थित स्वामी आत्मानन स्कुल की दिवारों में करंट आने का मामला सामने आया है जहां अध्यान रत छात्र छात्राओं के बीच दहशत का माहोल निर्मीत होने लगा है इसकी सूचना जैसे ही जिला सिक्षा विभाग को लगी तो मौके पर पहुंची जिला सिक्षा अधिकारी अर्विन मिश्रा ने स्कुल के कमरों का निरिक्षन किया उन्होंने बताया कि सिपेज की वज़ा से करंड का असर देखने को मिला है जिससे कोई भी नुकसान नहीं हुआ और इस सम्मन में तकनी की तुरूटी को ठीक करने अधिकारियों को उन्होंने निर्देशित किया कल तीन बज़े प्रचारे को ये ज़ड़कारी मिली कि पल्खे में साज सरक्षर के कारा जीवारों में करेंट आ रहा है चुब कि उस समय कोई कर्चारे की जवाब नागर विदूत के अंदर में इसकी जानकारी जी गई जानकारी देके प्रचाल उसको ठीक कराया गया वहां पर बच्चे करक्षा में अध्यांबत नहीं थे इसी प्रचार की किसी को कोई हानी नहीं हुए और इस सम्मझ में प्रचारे को पहजिया मैं कुन इस सम्मझ में सामने देखके निर्देशित किया हूं इसकी परताल की जाए और जहां पर भी इसमें साहर सर्क्रिया कहीं पर है इसको ठीक करने के उप्रांती इसको अध्या सविख्रित करके अगर जो कार्य नहीं हुए तो सम्मंदित एजंसी और प्रचारे करें बच्चे को केवल आज अभी साड़े जादा बज़ गये हो और आज का समय भी हो गया है आज अभी लाइड चलू करके ही फाल को खुझा जा सकता है इसलिए इनको एक तिने पहले छूटी देखें और इसकारे को किया जाना है ACN News के लिए दुर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट